So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूं उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है। साथ ही आपको चार्ट एनालिसिस भी इजी तरीके से सीखने को मिलेगा, तो प्लीज़ जाकर एक बार ज्वाइन कर लेना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो की शुरुआत आईओसी में अगर आप देखोगे तो आज कहाँ पे क्लोजिंग हुई उससे करेंगे। तो आईओसी ने आज काफ़ी अच्छे रिटर्न देखने को हमें मिले, काफ़ी अच्छे रिटर्न इसने दिए हैं। 149.90 रुपीज़ के अराउंड अगर आप देखोगे तो स्टॉक में हमें क्लोजिंग देखने को मिल जाती है। रिटर्न्स की बात करें तो 2.95 रुपीज़ के अराउंड तक की एक अच्छी ग्रोथ शेयर में हमें देखने को मिलती है। 2.01% के बिहाफ पर शेयर यहाँ पर अगर आप देखोगे तो बढ़ता हुआ नजर आया है। स्टॉक में अगर आप देखो पिछले फाइव डेज़ की अगर बात कर लें तो पिछले पाँच दिनों में स्टॉक पाँच रुपये सत्तर पैसे तक बढ़ा है, एक महीने में उन्नीस रुपये पैंतीस पैसे तक और छः महीने में छप्पन रुपये तक। तो यहाँ पर जो ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है, ग्रोथ काफ़ी अच्छी है। स्टॉक में ऐसी ही ग्रोथ आगे आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, क्योंकि स्टॉक में अगर देखें तो कई बड़े एनालिस्ट भी पॉजिटिव है, साथ ही कई बड़ी रिपोर्ट्स भी सामने आ रही है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक में बिल्कुल आज 150.70 का हाई लग, यहाँ पर लगा है। और वही अगर देखिए इसका 52 वीक के अराउंड के हाई से ही ये डाउन साइड क्यों रहा। वही अगर देखिए इसका 52 वीक का वही 152.20 रुपीज़ का है। लेवल्स ऐसे क्रिएट हो रहा है कि उन लेवल्स को देखकर लगता है कि स्टॉक में आने वाले टाइम में एक नया ऑल टाइम हाई भी ये शेयर ईजी तरीके से यहाँ पर क्रिएट कर सकता है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक में कुछ और इम्पॉर्टेंट अपडेट्स हैं जिन्हें हम डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे जो ऑयल मार्केटिंग कंपनीज है वो आगे भी अच्छा परफॉर्म करेगी, ये चीज़ मैंने कल भी कही थी। और वही अगर देखिए यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो oil marketing companies likely to report sequential profit यहाँ पर आ सकता है। यहाँ पर अगर देखें जो इनके प्रॉफिट्स हैं ओएमसी कंपनीज के, उनमें प्रॉफिट में एक बड़ा जंप देखने को हमें क्वार्टर फोर में देखने को मिलेगा, ऐसा यहाँ पर बड़े-बड़े जो एनालिस्ट है इनका मानना है। और बिल्कुल quarter four F Y twenty four में जो इसके इसमें नंबर्स है उनमें एक बड़ा राइज हमें देखने को मिल सकता है, जिसके अनुमान अभी से लग गए हैं। ओवरऑल यहाँ पर ओएमसी कंपनीज के अगर रिजल्ट्स की बात करें तो आईओसी के रिजल्ट्स भी अच्छे रहे, एचपीसीएल, बीपीसीएल के रिजल्ट्स में भी यहाँ पर काफ़ी अच्छे नंबर्स देखने को मिले। कई बड़े जो फर्म्स है इनकी ओर से dividend भी दिया गया और वही अब अनुमान लगाया जा रहा है कि क्वार्टर फोर में भी इसके रिजल्ट्स दमदार रहेंगे। तो बिल्कुल यहाँ पर जो मार्केटिंग कंपनीज है, Indian Oil Corporation हो गया, B H E L Bharat heavy B H यहाँ पर अगर बात करें बी पी सी एल की, sorry Bharat petroleum corporation, Hindustan petroleum corporation, H P C L हो गया। तो यहाँ पर अगर देखें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे एक तगड़ी ग्रोथ यहाँ पर ये बता सकते हैं आने वाले टाइम में, और quarter four F Y twenty four में तो बड़े जंप यहाँ पर देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। तो यहाँ पर बड़े-बड़े एनालिस्ट का ये मानना है। हाल ही में अगर हम देखें तो संजीव भसीन जी ने एक चीज़ क्लियर कर दी थी। आज ही अगर देखें तो उनकी ओर से यहाँ पर आईओसी में भी बाइंग के लिए कहा गया था। तीन यहाँ पर इम्पोर्टेंट शेयर्स इनकी ओर से कहे गए थे। यहाँ पर अगर देखेंगे देखोगे तो उसमें से एक शेयर आईओसी भी था। उन्होंने आईओसी में भी यहाँ पर बाइंग करने के लिए आज एडवाइस दी और वही अगर देखें उनकी एडवाइस यहाँ पर बिल्कुल सही साबित होती हुई भी नज़र आ रही है, क्योंकि स्टॉक में अच्छे जंप देखने को हमें मिल रहे हैं। यहाँ पर अगर बात कर ले जो संजीव भसीन जी है उनकी ओर से यहाँ पर आईओसी में बाय करने के लिए कहा जा रहा है। आईओसी में यहाँ पर अगर देखिए उन्होंने बाय लेवल 146 का बताया है। टारगेट लेवल की अगर बात कर ले उनकी ओर से 165 रुपीज़ का टारगेट भी बताया जा रहा है और 141 के अराउंड तक का यहाँ पर उनकी ओर से स्टॉप लॉस भी दिया जा रहा है। तो एक कुछ नंबर्स है जिनके ऊपर आपको ध्यान रखना है। संजीव भसीन की ओर से इन यहाँ पर इन पर्टिकुलर शेयर्स के ऊपर बाइंग करने के लिए उनकी ओर से कहा जा रहा है। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें आप भी यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। और एग्जैक्टली यहाँ पर अगर देखोगे तो आज स्टॉक में काफ़ी अच्छे जंप देखने को मिल रहे हैं और यहाँ पर जो ग्रोथ हमें नज़र आ रही है, जिस तरीके से रिपोर्ट्स आ रही है, उन रिपोर्ट्स को देखकर भी लगता है कि स्टॉक आने वाले टाइम में अच्छे रिटर्न देगा ही देगा। हाल ही में यहाँ पर अगर देखें तीन दिन पहले की ही बात है, महाराष्ट्र सीमलेस जो है वो यहाँ पर बढ़ा, क्योंकि आईओसी की ओर से उसे 116 करोड़ का यहाँ पर एक कॉन्ट्रैक्ट दिया गया। तो ऐसी चीज़ें, ऐसी न्यूज़ अगर आएगी तो स्टॉक्स में जंप हमें देखने को आगे भी मिलेगा ही मिलेगा। यहाँ पर अब बात करते हैं वॉल्यूम की। तो न्यूज़ तो हमने देख ली, काफ़ी आईएमपी न्यूज़ रही है, दो न्यूज़ हमने देख ली है। अब बात करें अगर वॉल्यूम की, तो वॉल्यूम अगर आप देखोगे तो स्टॉक में तीन करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू देखने को हमें मिल जाता है। तीन करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू शेयर में देखने को हमें मिल रहा है। एस्टरडे की वॉल्यूम की भी अगर हम बात कर ले तो एस्टरडे भी तीन करोड़ के अराउंड तक का ही ट्रेड वैल्यू हमें स्टॉक में देखने को मिला था। तो ओवरऑल यहाँ पर अगर आप देखो तो स्टॉक में हाई वॉल्यूम के साथ यहाँ पर बाइंग हो रही है। शेयर में अगर आप देखोगे हाई वॉल्यूम के साथ खरीदारी की जा रही है। और वही अगर देखिए इसी वॉल्यूम के बाद ऐसा अगर वॉल्यूम रहा तो आगे भी स्टॉक में एक बड़े रिटर्न हमें देखने को मिल सकते हैं। ऐसे ही वॉल्यूम अगर रहे तो आगे और बड़ी ग्रोथ शेयर में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। वही अगर हम बात कर ले इसमें अगर देखें तो कई बड़े फर्म्स हैं, जैसे संजीव भसीन की ओर से भी बड़ा टारगेट दिया गया। उसके बाद अगर मोतीलाल ओसवाल की अगर मैं बात कर लूँ तो मोतीलाल ओसवाल का भी यही मानना है। <coughs> कि स्टॉक में अगर देखें तो आने वाले टाइम में वन सिक्सटी फाइव रुपीज़ का जो टारगेट है, ये टारगेट ये शेयर ईजी तरीके से अचीव कराकर हमें दे सकता है। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की भी अगर मैं बात कर लूँ तो 100 परसेंट लोग हैं जो स्टॉक में बाय करने के लिए कहते हैं। तो ये भी कुछ अच्छे पॉजिटिव नंबर्स हमें स्टॉक में देखने को मिल जाते हैं। अब लेवल्स क्या कहते हैं, आईओसी में लेवल्स किस तरीके से काम कर रहे हैं, तो कल जो पॉइंट हमने डिस्कस किया था, कल जो रेंज हमने डिस्कस की थी, उसके हिसाब से स्टॉक ने काफ़ी अच्छे रिटर्न यहाँ पर दिए, काफ़ी अच्छी ग्रोथ यहाँ पर शेयर जो है बताता हुआ हमें दिखाई दिया है। स्टॉक में मैंने कल ही एक चीज़ क्लियर कर दी थी कि एक बिल्कुल फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न बन रहा है और इस पैटर्न के वेट करना है एक ब्रेकआउट का। और यहाँ पर अगर आप देखो स्टॉक में यहाँ से गिरावट रही, यहाँ से गिरावट रही और यहाँ से भी स्टॉक में अगेन यहाँ पर अगर आप देखोगे एक सपोर्ट रहे, एक प्रॉपर इसने फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न यहाँ पर बनाने की कोशिश कर दी। इस फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न का ब्रेकआउट तो हमें कल ही मिल गया था, बट मैंने एक चीज़ कही थी कि ब्रेकआउट यहाँ पर मिला है तो स्टॉक ऊपर की ओर जाने की कोशिश करेगा ही करेगा। एग्जैक्टली यहाँ पर एक गैप अप हुआ, गैप अप होने के बाद स्टॉक में एक सडन फॉल भी आया। इस गैप को पूरी तरीके से शेयर ने फील कर दिया। यहाँ पर अगर देखें आज ही के दिन एक गैप पूरी तरीके से फील भी कर दिया गया। उसके बाद गैप फिलिंग के बाद स्टॉक में आप देखोगे तो और एक बड़ा मोमेंटम हमें अपसाइड का देखने को मिला, यानी प्रॉपर तरीके से एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न यहाँ पर बनता है, ब्रेकआउट शेयर में देखने को मिलता है, स्टॉक अगेन सस्टेन करता है और सस्टेन करके स्टॉक में और अच्छे मोमेंटम नजर आते हैं। तो बिल्कुल यहाँ पर ब्रेकआउट तो ऑलरेडी स्टॉक में मिल गया है। स्टॉक में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर ए रेंज भी काफ़ी आईएमपी रेंज अब बन गई है। इस रेंज का ब्रेकआउट भी शेयर में अगर आप देखोगे जल्दी मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें इस पर्टिकुलर लेवल पे कंसोलिडेट इसने किया, यहाँ से गिरावट रही, यहाँ से गिरावट रही, अगेन शेयर यहाँ से गिरा और ये लेवल अगर ब्रेक हो जाता है तो स्टॉक 152 के अराउंड इजी तरीके से मोमेंटम बता देगा। क्योंकि अगर देखें एक रेजिस्टेंस का काम ये रेंज कर रही है और ये रेजिस्टेंस को ये अगर ब्रेक कर देता है तो 150 का जो 152 का जो लेवल है, ये लेवल तो यहाँ पर इजी तरीके से अचीव होगा ही होगा। तो इस पॉइंट के ऊपर आपको भी ध्यान देना है। और वही अगर देखें एज ए लॉन्ग टर्म के पर्पज से भी आप पॉजिटिव रह सकते हो, क्योंकि वन मंथ के हिसाब से तो अगर देखो तो 155, 154 के लेवल से ही स्टॉक में एक बड़ी गिरावट आई है। तो शेयर में यही चीज़ मैं कह रहा हूँ कि आने वाले टाइम में उसी लेवल तक जाने की ये शेयर की ओर से पूरी कोशिश की जा सकती है। तो बिल्कुल आप कल के लिए पॉजिटिव रहो, कल के लिए अच्छे रिटर्न यहाँ पर हमें देखने को मिल सकते हैं। जिस तरीके से यहाँ पर शेयर परफॉर्म कर रहा है, इसे देखकर लग रहा है कि स्टॉक में कल एक बड़ा मोमेंटम यहाँ पर आने वाला है। सो, यहाँ पर हम बात करेंगे अब एक ऐसे स्टॉक की जो होने वाला है, जो दे रहा है right issue. Indie Bulls housing IH ने यहाँ पर ISSUE का अनाउंसमेंट किया गया है। ISSUE की अगर बात कर ले तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें ISSUE इसका कब से स्टार्ट होगा, सात फरवरी से स्टार्ट होगा, तेरह फरवरी तक चलेगा। बिल्कुल ISSUE के लिए यहाँ पर डेट फिक्स कर दी गई है। तो बिल्कुल यहाँ पर इंडिबुल्स हाउसिंग की ओर से ISSUE अनाउंस किया गया है, जो काफ़ी बड़ी बात है, काफ़ी बड़ी गुड न्यूज़ है इसके शेयर होल्डर्स के लिए। तो गाइज़ यहाँ पर अगर देखिए ओवरऑल इन पर्टिकुलर शेयर्स को लेकर काफ़ी कुछ बातें हमने कर ली है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो प्लीज़ इनका एनालिसिस भी करो। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ निफ्टी बैंक निफ्टी के अपडेट के साथ साथ आपको चार्ट एनालिसिस भी सीखने को मिलेगा।